Hello everyone, this is Ashutosh Dubey again और स्वागत करता हूं आपका फिर से मेरे चैनल पे। तो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि मेरे जो top box है उसको मैं इंस्टॉल करने के बाद बताऊंगा कि वो लगने पे कैसा लगता है एंड uh, क्या गुड पॉइंट्स है, क्या bad point. Good good points तो मैंने बता दिए थे, बैड पॉइंट्स में बताने वाला था कि फिट होने के बाद क्या बैड पॉइंट्स हो सकते हैं इसके एंड क्या लुक है, क्या ड्यूरेबिलिटी है इसकी। सो, चलिए मैंने इसको फिक्स कर लिया है और आपको मैं बिना वक्त गवाए आगे की जो है इन्फॉर्मेशन देता हूँ। सो गाइज ये रहा हमारा top box, हमारी एन एस पे, हमारी डेविल पे फिट हो चुका है। फिट करने की वीडियो मैंने नहीं बनाई क्योंकि बहुत इजी प्रोसेस है, कोई मतलब नहीं था वीडियो को लंबा खींचने से। मैं आपको यूँ ही बता दूंगा, आप यूँ ही फिट कर सकते हैं। सो, एक लुक चेकआउट कर लो आप सब कि how it's look after installation. So गाड़ी काफ़ी ब्रॉड <laughs> लग रही है, काफ़ी लंबी हो गई है, जो कि काइंड ऑफ डिफ़िकल्ट चीज़ है। कहीं से निकालना, रिवर्स में गाड़ी पलटाना अगर आप कर रहे हो तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाएगा आजकल, क्योंकि गाड़ी पीछे से लंबी हो गई है, आदत नहीं है। सो ये चीज़ आदत में डालना पड़ेगी। सो ये है, इस प्रकार से ये कुछ दिखाई देता है। तो आपको मैंने वैसे इसकी सारे फीचर्स के बारे में बता ही दिया था, फीचर्स क्या मतलब जो हैं इसमें। आ, तो पहले मैं आपको खोल के बता देता हूँ कि कितना मस्त लगता है ये। सो ये रही इसकी की, हमने हमारी डेविल की की में इसको साथ में इंस्टॉल कर लिया, मतलब साथ में इसको लगा लिया है। सो ये चाबी खोली एंड ये इस प्रकार से आराम से खुल गया। तो आराम से आप कहीं राइड पर जाएं, आराम से इसमें सामान आपका रख सकते हैं। आपका हेलमेट, मेरा जो है एरोनॉटिक्स का जो है एस बी फोर्टी जो है मैंने इसमें रख के देखा है। टेढ़ा रखूँगा तो आ जाएगा, सीधे में नहीं आएगा। तो मेरा हेलमेट तो इसमें आ जाता है और थोड़ी बहुत स्पेस बच, बचती है तो उसमें मैं मेरा जो है राइडिंग ग्लव्स और ये रख सकता हूँ। तो इसको लगा देते हैं। आपने इसका पूरा देख ही रखा है पिछली वीडियो में, नहीं देखी हो अभी तक तो ये आई बटन पे इसकी लिंक आ रही है, आप देख सकते हैं। तो अब पहले गुड पॉइंट्स की बात कर लें, फिर से मैं बता देता हूँ, अगर आपका मन नहीं है वो पिछली वीडियो में जाने का तो मैं फिर बता देता हूँ इसके गुड पॉइंट्स। पहला गुड पॉइंट आपको जो है, पहला जो सबसे पहला जो होता है वो तो यही है कि आपको स्टोरेज मिल जाती है। आप कहीं भी जाते हैं आपको एक्स्ट्रा बैग एंड कुछ भी कैरी नहीं करना पड़ता है, ठीक है। आपका बहुत कन्वीनियंट होता है ये। आप मतलब अगर आपकी बाइक में अभी नहीं है, आप एक हफ़्ता लगाओ इसको और फिर हटा दो, आपको इसकी कमी अखरेगी, ठीक है। सो ये है, गंदा हो रहा है, हाँ। तो आपको स्टोरेज मिल जाती है 28 लीटर्स की, जो कि बहुत यूज़फुल होती है, आ, मतलब आप छोटी मोटी राइड्स पे जाते हो तो। सेकंड, जो आपका पिलियन लोड होगा या फिर आपका पिलियन राइडर राइडर जो होगा, आप उसको बिठाते हो तो उसको एक बैक रेस्ट मिल जाता है, kind of a back rest ये यहाँ पर हो जाएगा। सो बहुत इजी मतलब बहुत कंफर्टेबल राइड होगी पीछे वाले के लिए और आपके लिए भी अगर आप सोलो राइड करते हो और आपके पास लगेज ज़्यादा है, आपका जो जो पिलियन जो लगेज होगा वो आराम से इस पर आप रख सकते हो और थोड़ा सा आगे की साइड वो रहेगा तो आप उस पर भी आराम से लीन हो सकते हो ड्यूरिंग लॉन्ग राइड्स। तो अब इसके जो मैंने गुड पॉइंट्स बता दिया आपको, है ना, बहुत जो मेनली जो गुड पॉइंट्स होते हैं। अब मैं इसकी जो है थोड़े बहुत खामियां बता देता हूँ, है ना, जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं। फर्स्ट थिंग, सॉफ्ट प्लास्टिक, जो कि आपको ना डर हमेशा लगा रहेगा कि ज़्यादा लोड दे दिया या ज़्यादा कुछ हो गया तो टूटने का डर रहता है। आ, क्योंकि सॉफ्ट प्लास्टिक है, मैं आपको बताता हूँ सॉफ्ट प्लास्टिक का मतलब इसकी ड्यूरेबिलिटी कितनी है, कितना हार्ड है, कितना नहीं है। तो ये खुल गया, ठीक है, आप देख सकते हो। अब ये जो है ये इसका सॉफ्ट प्लास्टिक है, ठीक है, आपको थोड़ा सा क्लियर दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो इतना भी कुछ वो नहीं है कि ज़्यादा ही सॉफ्ट है या कुछ, बट ये देखिए, ये जो हिलना डुलना इसका होता है ना, ये मन में एक हमेशा आपके डर रखेगा कि यार कहीं ज़्यादा लोड दे दिया इस पर तो ये टूट ना जाए, something something like that. Okay, so अब इसका थर्ड पॉइंट, जो सेकंड पॉइंट की बात करें कि इसकी जो फिटिंग है, इस पे जो है अंदर जो लिखा रहता है उस पर लिखा रहता है कि इसकी जो आपने कनेक्शन किए हैं, जो कनेक्शन सॉरी जो इसकी फिटिंग की है वो आप डेली चेक करें। डेली चेक क्यों करें? क्योंकि इसके साथ जो क्लैम्प्स आए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैंने एक रफली इसको इंस्टॉल किया है, इस कारण से ये इस प्रकार से है, क्योंकि मेरी जो ये कैरियर है इसके फिट नहीं बैठ रहा था तो मैं थोड़ा सा एडजस्ट करके इसे लगाऊंगा। जो मैंने अभी जो है टेम्प्रेरी फिक्स किया है इसको, काफ़ी टाइट है वैसे तो। तो ये है कि इसके जो क्लैम्प्स हैं, ये देखिए आप देख सकते होंगे जो इस प्रकार से हैं। आ, मैं थोड़ा डिटेल में इसको समझा नहीं पाऊँगा वर्ड्स में, बट जो इसके क्लैम्प्स हैं और इसमें जो नट लगे हुए हैं वो एक अंदर से बस टाइट हो जाते हैं। तो during long long rides and जो ज़्यादा बम्स या फिर कुछ आते हैं, गड्ढे वड्ढों में गाड़ियाँ कूदती है, तो उससे ये ढीले हो जाते हैं। फॉर श्योर ये बिल्कुल ढीले होंगे क्योंकि झटके लगेंगे इस पर, तो ये बिल्कुल ढीले होंगे। और आपको इसको मतलब आपके मन में एक लॉन्ग राइड पे जाओगे ना तो हो सकता है अगर आप सोलो हो तो आपको बार बार पीछे मुड़ मुड़ के देखना पड़े कि यार ये ढीला तो नहीं होगा, बार बार चेक करना पड़ेगा। अगर आपके जो रास्ते हैं वो ज़्यादा जो हैं दचकों वाले हैं। सो ये थिंग है। एक चीज़ तो फॉर श्योर है कि जैसे अभी ये इतना हिल रहा है लगने के बावजूद, तो लॉन्ग राइड पे तो ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करेगा। ये गाड़ी चलेगी, गाड़ी की तो वाइब्रेशन होती है आपको। अब उसमें ये चीज़ है कि वो गाड़ी जो है वाइब्रेट होगी तो इसकी वाइब्रेशन और ज़्यादा होगी, क्योंकि ये थोड़ा सा ऊपर है, ठीक है, इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कह सकते हैं थोड़ी सी ऊपर है, तो ये वाइब्रेट थोड़ा ज़्यादा करेगा। अगर खाली हुआ तो बहुत ज़्यादा करेगा। और हो सकता है ये थोड़ा सा आवाज़ भी करे डुर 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 डुर। अभी तो मुझे नहीं आई क्योंकि अभी टाइट है, लेकिन हल्का सा अगर चलने पे ढीला हुआ तो ये आवाज़ बहुत ज़्यादा करेगा। और है ना, मेरा मेन थिंग ये बताने का जो है कि ये आवाज़ करेगा या ये करेगा, ढीला हो जाएगा। मेरा मेन मोटिव बताने का ये है क्योंकि होता यही है कि आप अगर लॉन्ग रूट पे जाते हो और ऐसी चीज़ अगर आपके साथ होती है तो आपका ध्यान रोड से ज़्यादा ना आपके लगेज पे रहेगा कि यार गिर नहीं जाए या कुछ नहीं हो जाए। तो एक ये इसका जो है माइनस पॉइंट्स हैं। तो आप इंस्टॉलेशन के टाइम इसका हल यही है कि इंस्टॉल जब करवाएं इसको तो आप ये चीज़ मेक श्योर रखें कि आप सिर्फ इन इन क्लैम्प के भरोसे ना रहें। आप चाहें तो अपने एंड से कुछ बेटर काम करें, स्ट्रॉन्ग काम कर लें, है ना, पक्का काम आप कुछ करवा लें, जो मैं करवाने वाला हूँ। मैं आपको बता देता हूँ कि मैं करवाने क्या वाला हूँ। जो हमारा जो सैडल से आई थी उसमें यहाँ पर दो होल हैं, देख सकते हैं, वो जो बैक रेस्ट आया था उसके लिए हम ऐसे दो होल यहाँ पे करवा के इसके जो आगे के नट्स हैं, ये वाले जो हैं, यह इनको इसमें फिक्स करवा लेंगे। तो मेरा तो ये डर ख़त्म हो जाएगा कि भाई ढीला होके ये कहीं टपक ना जाए, तो मैं इसका एक मजबूत काम करवा लूँगा। बाकी आप साइड से भी लुक चेक कर लो, साइड से ऐसे बस इसका एक में ना लुक में एक थोड़ा सा मुझे खामी ये लगती है कि ये जो यहाँ से गोल है और यहाँ से सीधा है, तो ऐसा लगता है आधा कटा हुआ अंडा है, ये थोड़ा सा लुक बिगाड़ता है। लेकिन पिलियन के लिए अच्छा है अगर वो टेका ले यहाँ पे। और देखिए मैं थोड़ा सा हाथ भी रख रहा हूँ ना, ये हिल रहा है, तो ये है ना <laughs> ये इसके जो है माइनस पॉइंट्स है। बाकी क्वालिटी की बात करें, मैंने आपको बता दिया सॉफ्ट प्लास्टिक है, ड्यूरेबिलिटी ठीक ठाक है, मुझे नहीं लगता ज़्यादा हेवी लोड हो, हो सकता है। वैसे कुछ लोगों की जो आदत रहती है ना, इस पर हाथ रख के खड़े हो जाते हैं टेका लेके, वो आप इस पर कर नहीं सकते कि अगर आप लॉन्ग राइड पे हो, कहीं रुकते हो और इस पर टेका ले लेते हो रेस्ट करने के लिए, तो <laughs> मुझे तो डर रहेगा, क्योंकि प्लास्टिक क्वालिटी ना मुझे इतनी कोई हार्ड लग नहीं रही है इसकी, पता नहीं नीचे से कटक कुटुक आवाज़ आ जाए तो वो एक डर ही रहेगा। एंड जिन जिन्होंने अभी तक पहला वाला वीडियो नहीं देखा है, प्राइसिंग की अगर मैं बात करूं तो आफ्टर मार्केट आपको ये चौदह सौ पंद्रह सौ में मिल सकता है। मुझे ये पंद्रह सौ में मिला था, ठीक है, मैंने आफ्टर मार्केट ही परचेज़ किया था, ऑनलाइन बहुत मुश्किल से मिलेगा और मिलेगा तो बहुत ओवर प्राइस में मिलेगा ये, ठीक है। तो एक बार फिर आप लुक चेक कर लो आगे से, अगर आप इंस्टॉल करते हो गाड़ी आगे से कैसी लगती है, फिर इंस्टॉल होने के बाद हैवी हो जाती है गाड़ी, एक ज़्यादा ना बड़ा ना ज़्यादा छोटा, ठीक है, एक ठीक ठाक लुक है, मतलब सॉरी मतलब ठीक ठाक जो है इसका साइज़ है, जो कि अच्छा लगता है पीछे से। रिफ्लेक्टर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, विजिबिलिटी अच्छी रहती है, पीछे से लाइट पड़ेगी तो। ज़्यादा लंबा ना खींचते हैं वीडियो को, जो आपको जो मेन थिंग्स थी मैंने इसकी वो बता दी हैं, क्या प्रॉब्लम आ सकती है, कैसा इंस्टॉल करना है। जैसे इंस्टॉल करना बहुत इजी है, लेकिन जो आप चाहें तो मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आप कोई सा पक्का काम करें। इनके साथ जो इसके साथ ही जो नट बोल्ट्स और जो आए हैं क्लैम्प्स, उनके भरोसे ना रहें, क्योंकि वो आपको डेली चेक करने पड़ेंगे और वो हंड्रेड एंड वन परसेंट ढीले तो होंगे होंगे, है ना, लॉन्ग राइड्स और दचको वाले रोड पे।
तो hope you guys like the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like ज़रूर कीजिएगा। अगर नए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करो ज़रूर कीजिए। हम राइड्स पर जाते रहते हैं, कुछ नई चीज़ें हमारी बाइक में करते रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे किसी ऐसे ही नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।